गुड मॉर्निंग दोस्तों। टाइम एंड टेंस, तो हमने टेंस तो कंप्लीट कर लिए हैं, अपनी वीडियो डाल दी है। अब इसका प्रैक्टिस सेट है, टेन प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ठीक है। तो इनको देखेंगे, प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन हैं, कुछ करंट के हैं। देखो भाई, मेरा इंग्लिश में थोड़ा हाथ तो टाइट है, लेकिन मैं फिर भी वीडियो बना रहा हूँ, बट ठीक है, कोई गलती हो जाए तो माफ़ कर देना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, what I want to tell you is that, okay, I think to leave this job and get back to India and start some business. अब यहाँ पे हम देखें तो what I want to tell you, ठीक है, ये इसने प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट में लिख रखा है यहाँ तक सेंटेंस, ठीक है जी। I think to leave this job, get back to India and start some business. तो यहाँ पे इसमें और कोई बात ही नहीं हो रही, ये भी सिंपल प्रेजेंट में बोल रहा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, ये भी वर्ब की first form, okay, subject verb की first form, leave this job, get back to India. तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बाकी तो ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई एरर नहीं है, ठीक है। हमें बस थोड़ा सा एक बार सेंटेंस पढ़ने के बाद है ना आइडिया हो जाना चाहिए कि किस टाइम की बात कर रहा है टेंस में, ये सेंटेंस में, ठीक है। तो उसके हिसाब से थोड़ा आइडिया हो जाएगा। बाकी जो रूल पढ़े हैं उस, अगर आपने वो रूल्स देख लिए ना तो आप क्वेश्चन को लगभग देखते ही पहचान लोगे। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है ये, I want to know how long, ठीक है जी, मतलब पहले से, your father is working in this company. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि आप काम कब से कर रहे हैं, तो मतलब क्या है भाई, इनके जो फादर हैं, I want to know how long your father is working in this company. तो इसको पता है कि इसके फादर कब से इस कंपनी में काम कर रहे हैं, तो मतलब पास्ट से कर रहे हैं और अब भी कर रहे हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ये टेंस किस में आएगा, ये बात किस में लिखी जाएगी, प्रेजेंट में भी कर रहे हैं और पास्ट में भी, तो ठीक है, पास्ट से करते आ रहे हैं, तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में टेंस आएगा, जहाँ पे how long बता रहा है कि बहुत पहले से ये काम करते आ रहे हैं। तो यहाँ पे इसकी जगह क्या यूज़ करेंगे हम, हैज़ बीन वर्किंग, ठीक है, वर्किंग है यहाँ पे कंटिन्यूस में। तो यहाँ पे ये how long की वजह से मतलब ये बहुत आ, पहले से ही काम करते आ रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक सेंटेंस ठीक था। उसके बाद how long मतलब पहले से पास्ट से काम करते आ रहे हैं और अब भी कर रहे हैं। जब अब भी कर रहे हैं और पास्ट से करते आ रहे हैं तो हम कौन सा टेंस यूज करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, जिसमें योर फादर बोले तो ही हो गए, हिज फादर, ठीक है, सेकंड पर्सन हो गए, सेकंड पर्सन के साथ में हैज़ और है वो आपको पता है ही सी इट के साथ में और आई वी के साथ में क्या यूज़ होता है। तो your father has been working in this company, तो ये हमारा सेंटेंस ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो इज़ नहीं आएगा, हैज़ बीन वर्किंग आएगा।
मेरा एक्सप्लेनेशन में भी थोड़ा सा <laughs> रॉन्ग हो यार, टीचर टीचर होते हैं, मैं बस ये रिवीजन चल रहा है तो वीडियो डाल रहा हूँ, बाकी आप लोगों को ठीक लगे तो देख लेना, नहीं लगे तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब जैसे ये क्वेश्चन है, we are in this city for seven months. अब यहाँ पे सिंपल सा रूल हमें, मुझे भी याद है, फोर के साथ में मतलब क्या है, काउंटेबल टाइम, काउंटेबल टाइम होगा, तो ये सेवन मंथ्स बिल्कुल काउंटेबल टाइम है, ठीक है। और जब ये किसमें हमने पढ़ा था, फोर और सिंस का जो रूल है हमने कौन से टेंस में पढ़ा था, तो यही प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में सिंस और फोर वाला रूल पढ़ा था। तो यहाँ पे क्या है, काउंटेबल टाइम है फोर, ओके ठीक है जी। We are in this city for seven months मतलब पहले से और अभी भी रह रहे हैं, तो कौन सा यूज़ होगा, यहाँ पे आर यूज़ नहीं होगा, यहाँ पे क्या यूज़ होगा, we have been. अब यहाँ पे बीन तो आ गया, अब I N G कहाँ लगाएँ, तो भैया इन this city, तो सिटी के साथ में I N G थोड़ी लगाओगे, इन this sitting नहीं, वो गलत हो जाएगा। ये हमारी नॉन कॉन्टीन्यूस या फिर मान लो किसी प्लेस और सिटी, मतलब ठीक है वहाँ पे उनका नाम, नाम ही रहता है, उसको आप I N G लगा के चेंज नहीं करोगे। अब जैसे नवीन है, मान लो यहाँ पे नवीन, अ, कोई मान लो नवीन तो नाम हो गया, अ, मान लो कोई भी जगह लगा लो, भिवानी लगा लो कोई, या फिर जयपुर लगा लो, जयपुर लगा लेते हैं। अब यहाँ पे जयपुर होता तो आप उसको I N G थोड़ी ना करोगे यार, नहीं, वो सेम ही रहेगा, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखना एग्जाम में, कभी आप ये कॉन्सेप्ट लगा के I N G चेप दो यहाँ पे, वो गलत हो जाएगा भाई, ठीक है। उसके यहाँ पे क्या हो जाएगा, we have been in this city for seven months but we have never been to its market. अब मार्केट, मार्केटिंग थोड़ी ना आएगा, मार्केट ही आएगा यार। तो ये, ये मतलब, एक रूल था, मैं मुझे ध्यान नहीं है भाई, जिनका नाम होता है जो चेंज नहीं किया जाता, जिसको I N G form में नहीं लिख सकते, तो उनको सेम लिखा जाता है, ठीक है, और वो सेंटेंस ठीक होता है। मे बी मैंने रूल पहले पढ़ाया हो थ्योरी किसी सेंटेंस में, अब मुझे भी थोड़ा सा कम ध्यान है। बाकी ये यही रूल होता है कि कॉमन सेंस भी यही कहती है यार, आप किसी प्लेस का नाम थोड़ी ना I N G में फॉर्म में चेंज कर दोगे, नहीं होगा ना। उसके बाद ये है fourth, I have read this books for five months. Countable time है, थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है जब फोर और सिंस की बात आती है कि फोर के साथ में काउंटेबल टाइम है या नहीं है, तो वहाँ पे हमें थोड़ा देखना पड़ता है कि सिंस लगेगा या फोर आएगा, इनमें भी एरर दे देते हैं दोनों में, ठीक है। तो हमारा फोर के साथ में काउंटेबल टाइम है फाइव मंथ्स, बिल्कुल ठीक है। अब भैया पास्ट की बात हो रही है और अब भी चीज़ कर रहा है, I have read this books for five months, मतलब पाँच महीने से वो बुक्स को पढ़ रहा है, ठीक है। And I have found them really interesting, वो अब भी पढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, I have been reading these books for five months and I have found them really interesting. एक चीज़ और है यहाँ पे, हैव को ना होना भी दिखाते हैं, अपने पास किसी चीज़ का होना, ठीक है। ज़रूरी नहीं है ये टेंस के फॉर्म में यूज़ हो। I have this, I have this book, I have this car, तो उस चीज़ के लिए मतलब अपने पास चीज़ को होना। तो I have found, मुझे क्या मिला, देम रियली इंटरेस्टिंग, मतलब इनमें मुझे इंटरेस्टिंग कंटेंट मिला, पढ़ने को मिला, तो वो चीज़ है यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। ये वो आपकी फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद फिफ्थ, तो ये सेंटेंस ठीक हो जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा देख लेना, I have been reading this books, ये एरर था यहाँ पे। फिफ्थ इसमें सेंटेंस में क्या है, unless you come up and do not take up the responsibility of taking care of these pets, I can not think of going away for any sort of pilgrimage. अब यहाँ पे ये दो सेंटेंस की बात करें कि यहाँ पे ये वाला I can not think, ठीक है, ये यहाँ पे बिल्कुल सेंटेंस ठीक है। ऊपर वाले में देखते हैं, unless you come up and do not, unless भी यूज़ हो रहा है, do not भी नेगेटिव, ये अनलेस खुद एक नेगेटिव वर्ड होता है और यहाँ पे do not भी, तो यहाँ पे do not नहीं आएगा, मतलब नोट नहीं आएगा, मतलब यहाँ पे अनलेस आ गया ना तो ये नेगेटिव वर्ड होता है और नेगेटिव वर्ड के साथ में नेगेटिव नोट का यूज़ नहीं होता है, तो यहाँ पे do not नहीं आएगा, ओनली ये आएगा unless you come up and take up the responsibility of taking care of this pets, ठीक है। उसके बाद ये देखो six number, he will help me in all possible ways if I will stick to my commitment. Conditional word पढ़ा मैंने, कंडीशनल सेंटेंस वाला जो पाँच वाली जो पाँच वीडियो है ना मैंने उनमें बताया हुआ है। कंडीशनल वर्ड है, कंडीशनल वर्ड के साथ में विल का यूज़ नहीं होता क्योंकि विल और सेल हंड्रेड परसेंट का होना दिखाते हैं और कंडीशनल वर्ड भाई फिफ्टी परसेंट भाई हो भी और ना भी हो को दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे will cell का यूज़ नहीं होगा, ये हो जाएगा he will help me, ये हमारा मेन क्लोज हो गया और ये हमारा if close हो गया, ठीक है। तो if close में will cell का यूज़ नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, he will help me in all possible way if I stick to my commitment. तो ये सेंटेंस ऐसे ठीक हो जाएगा। याद रखना इफ़ के साथ में हम will cell का यूज़ नहीं करते हैं, वो हंड्रेड परसेंट को दिखाता है और if word possibility को दिखाता हो भी सकता है ना भी हो। उसके बाद है seventh, we all know that we can be the best only when.
When आ गया, कंडीशनल वर्ड आ गया, will use होगा नहीं, work the honesty and sincerely, तो बिल्कुल ठीक है, ये विल को हटा दो, विल हमारा हंड्रेड परसेंट को दिखाता है, ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट को दिखाता है, ठीक है। तो कंडीशनल वर्ड के साथ में हमारा will shall का यूज़ नहीं होता है, तो ध्यान रखना, मैंने सब बताए थे मेन क्लोज, if clause कौन सा है। उसके बाद एट्थ है, I am not able to start my own business because I did not get enough money yet. अब यहाँ पे भैया थोड़ी सी दिक्कत है, एक तो येट मतलब अभी तक, चलो जी, अब ये कह रहा है I am not able to start my own business, ये अभी तक एबल नहीं है, ठीक है, अभी तक मतलब because I did not get enough money yet, और अभी तक उसको इनफ मनी नहीं प्राप्त हुआ है, तो नहीं प्राप्त हुआ तो यहाँ पे क्या आएगा, डिड की जगह आएगा I have not not got. मैंने ये हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस में है जिसमें मैंने आपको बताए थे कौन कौन से वर्ड हैं जब वो आने के बाद हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस यूज़ होता है, तो मैंने आपको बताया था लेटली, ठीक है, already, yet, just, so far, up to now, up to the present, since, during the past few days, this is second time, this is first time, वो सारे वर्ड्स मैंने बताए थे। तो यहाँ पे येट यूज़ हुआ है, मतलब इसका कहने का मतलब ये है कि वो एक्शन जो अभी समाप्त हुए हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हम इस टेंस का यूज़ करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का, ठीक है, मैंने पास्ट बोल दिया पीछे, सॉरी, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का, और वहाँ पे हम ये स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं I have not got, ये तो नेगेटिव हो गया, I have not got verb की थर्ड फॉर्म है ये, इनफ मनी येट। अब वो थ्योरी पार्ट देख लोगे ना तो थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा रूल्स के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद है ये और question, this is the first time I took liquor in my whole life, दारू पी ली भाई इसने। देखो यहाँ पे क्या आएगा, ये जो it is my, it is the first time, ये कौन से टेंस में नोट मैंने आपको रूल बताया पीछे वाले सेंटेंस में जो मैंने वर्ड बताया ना, this is first time, जो भी वर्ड बताया उसी में था this is the first time, it is the first time, ठीक है। तो वहाँ पे हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, present perfect tense. Present perfect tense में I have taken verb की third form liquor in my whole life, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन है, I take tea twice a day this day because I am working a lot. अब ये बंदा काम तो ज़्यादा कर रहा है, लेकिन आप ये देखो ये वर्ड भी ट्वाइस ए डे मैंने आपको लिखवाया था किसमें, तो ट्वाइस ऑफ डे वो सिंपल प्रेजेंट में ये वर्ड था जिससे हम दिखाते थे कि भाई ये बता रहा है कि काम कब हुआ है, एक्शन कब हुआ है। और these day भी मैंने आपको बताया था प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस में। अब हमने ये देखना इसके हिसाब से हम अपने टेंस को लिखें या सेंटेंस को लिखें, टेंस को कह रहा हूँ, या फिर इसके हिसाब से हम अपने सेंटेंस को लिखें। तो भैया जब लास्ट में जो बात हो रही है twice a day these day, ठीक है, जो लास्ट में जो चीज़ हो रही है जिस टाइम की बात कर रहा है उसके हिसाब से हम अपना सेंटेंस लिखेंगे। तो these day किस में था? These day था प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस में। तो यहाँ पे क्या आएगा? I am taking tea twice a day these day because I am working. क्या हो जाएगा यहाँ पे? I am taking tea twice a day these days because I am working a lot, ठीक है। तो I N G हो गया, I am taking tea twice a day, इसके अकॉर्डिंग हमने अपना सेंटेंस यूज़ किया है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर के, प्रैक्टिस क्वेश्चन थे। ऐसे ही एक दो एक दो सेट करके आते रहेंगे यार। अगर जिस भाई को थोड़ा सा ठीक लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you भाई, थोड़ा सपोर्ट करो।